नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव 14, 19, 24 व 27 मई को होंगे। Jharkhand में पंचायत चुनाव की डुगडुगी बज गई है। चार चरणों में मतदान कराए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर डी के तिवारी ने इसकी विधिवत घोषणा कर दी है। शनिवार शाम साढ़े पाँच बजे चुनाव की तारीखों का ऐलान किया गया। राज्य निर्वाचन आयोग के तमाम अधिकारी इस मौके पर मौजूद थे। मीडिया से डॉक्टर डी के तिवारी ने कहा कि चार चरणों में पंचायत चुनाव संपन्न कराए जाएंगे। बता दें, राज्य निर्वाचन आयुक्त ने कहा कि चुनाव के लिए Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने अपनी ओर से इजाजत दे दी है। इसके बाद ही राज्य निर्वाचन आयोग Jharkhand की ओर से चुनाव की तारीखों का ऐलान किया जा रहा है। चुनाव की घोषणा के साथ ही पूरे राज्य में आदर्श चुनाव आचार संहिता भी लागू कर दिया गया है। राज्य निर्वाचन आयुक्त ने मीडिया से कहा कि मई में चार चरणों में चुनाव कराए जाएंगे। पहले चरण का मतदान 14 मई को होगा, वहीं दूसरे चरण का मतदान 19 मई को, तीसरे चरण का मतदान 24 मई को और चौथे चरण का मतदान 27 मई को होगा। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand के पलामू, गढ़वा, लातेहार, चतरा, लोहरदगा, Kodarma एवं गिरिडीह में 12 अप्रैल तक लू चलने के आसार हैं। इन जिलों में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो सकता है। मौसम केंद्र की माने तो 14 अप्रैल तक आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। इस कारण लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। इस बीच मौसम विभाग ने स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से चेतावनी जारी करते हुए लोगों को सावधान रहने की सलाह दी है। पाकुड़ में मोबाइल की बैटरी फटने से पाँच वर्षीय बच्चे की मौत। मोबाइल का बैटरी चार्ज किए जाने के दौरान बैटरी के ब्लास्ट होने से एक पाँच वर्षीय घायल हुए बच्चे के इलाज के दौरान मौत हो गई। घटना लिट्टीपढ़ा थाना क्षेत्र के डुमरिया गांव की है। बता दें, ग्रामीण सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक शनिवार की दोपहर थाना क्षेत्र के डुमरिया के गड्ढा टोला निवासी लाजर मरांडी ने अपने घर पर मोबाइल से बैटरी निकालकर उसे मास्टर चार्जर के माध्यम से चार्ज कर लगा रहा था। इसी बीच लाजर मरांडी का पाँच वर्षीय पुत्र सोनू मरांडी घर में खेलते हुए चार्ज में लगे बैटरी को जैसे ही खोलना चाहा, बैटरी अचानक फट गया। पोषण सखियों को बहाल करे सरकार, रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने शुक्रवार को सीएम Hemant सोरेन को पत्र लिखकर पोषण सखियों को बहाल करने की मांग की है। उन्होंने पत्र में दस हजार तीन सौ अट्ठासी पोषण सखियों की सेवा समाप्त नहीं करने की मांग करते हुए सुझाव दिया है। सरकार ने मलेरिया की रोकथाम के लिए कार्य कर रहे बाईस सौ एम पी डब्ल्यू वर्कर की सेवा को जारी रखा था। इसी तर्ज पर पोषण सखियों की सेवाएं बहाल की जानी चाहिए। रघुवर ने लिखा है कि पोषण सखियों के जरिए कुपोषण के खिलाफ लड़ाई में बड़ी मदद मिली है। इस लड़ाई को मजबूत रखने के लिए आगे भी पोषण सखियों की जरूरत पड़ेगी।
मानव तस्कर पन्ना लाल की पत्नी वांटेड घोषित। Jharkhand में मानव तस्करी के मामले की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने मानव तस्करी के किंग पिन पन्ना लाल महतो की पत्नी सुनीता देवी को वांटेड घोषित करते हुए उस पर एक लाख रुपए का इनाम रखा है। राज्य में यह पहली बार है जब किसी मानव तस्कर पर इनाम की घोषणा की गई है। बता दें, सुनीता देवी बहुत पहले खूंटी से गिरफ्तार कर जेल भेजी गई थी, जिसके बाद जमानत पर निकलने के बाद से ही फरार है। एनआईए ने गत वर्ष फरवरी 2021 में मानव तस्करी के किंगपिन पन्ना लाल महतो समेत चार अभियुक्तों पर Ranchi स्थित एनआईए की विशेष अदालत में चार्जशीट फाइल किया था। पंचायत चुनाव में किसी को उम्मीदवार बनने से रोका तो एक साल की जेल। Jharkhand पंचायत चुनाव में किसी व्यक्ति को उम्मीदवार बनने से रोकने या किसी खास उम्मीदवार के पक्ष में वोट देने के लिए दबाव डालने पर एक साल की जेल हो सकती है। यदि जिस व्यक्ति पर इसके लिए दबाव डाला गया हो और वह अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति श्रेणी से आता हो तो ऐसे मामलों में छः माह से पाँच साल तक की सजा हो सकती है। यह कार्रवाई भारतीय दंड संहिता की विभिन्न धाराओं के तहत की जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायत चुनाव में ऐसे तत्वों पर शिकंजा कसने तथा स्वतंत्र और निष्पक्ष पंचायत चुनाव कराने को लेकर प्रमंडलीय आयुक्तों, उपायुक्तों तथा पुलिस अधीक्षकों को निर्देश दिए गए हैं। गढ़वा के भंडरिया में आग में जिंदा जल गए दो आदिवासी बच्चे। गढ़वा जिला के भंडरिया थाना क्षेत्र स्थित बड़गढ़ प्रखंड मुख्यालय से करीब 30 किलोमीटर दूर दुर्गम पहाड़ों पर बसे बहेरा टोली गांव में शनिवार की सुबह करीब साढ़े दस बजे अगलगी की घटना में लुप्त पर्याप्त आदिवासी जनजाति कोरबा परिवार के दो बच्चे जल गए। वहीं इस घटना में एक बच्चा गंभीर रूप से झुलस गया है, जिसका इलाज भंडरिया में चल रहा है। घटना के वक्त बच्चों के माता-पिता महुआ चुनने जंगल गए हुए थे। राज्यपाल के सामने विरोध प्रदर्शन करने वाली छात्रा को नोटिस। कोल्हान विश्वविद्यालय का आपातकालीन सिंडिकेट की ऑनलाइन बैठक शनिवार को कुलपति डॉक्टर गंगाधर पंडा की अध्यक्षता में हुई। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि दीक्षांत समारोह के दौरान कुलाधिपति सह राज्यपाल रमेश बैस के सामने छात्रा सोनी कुमारी सेन गुप्ता द्वारा असभ्य आचरण करने के लिए उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, जिनका जवाब उनको समय के साथ देना होगा। इस प्रकार के व्यवहार से विश्वविद्यालय की बदनामी होती है। विरोध करने का अलग तरीका हो सकता है, लेकिन कुलाधिपति के सामने इस प्रकार का आचरण किसी भी हद तक बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है।
जिला बाल संरक्षण इकाई में नियुक्ति के लिए चयन समिति की बैठक। Ranchi जिला बाल संरक्षण इकाई में संविदा पर नियुक्ति के लिए चयन समिति की बैठक शनिवार को डीसी छवि रंजन की अध्यक्षता में हुई। इसमें जिला बाल संरक्षण पदाधिकारी, संरक्षण पदाधिकारी व डाटा एनालिस्ट के पदों पर नियुक्ति होनी है। बता दें, बैठक में समिति ने आवेदनों पर मंथन किया। अंतिम रूप से चयनित उम्मीदवारों की सूची जल्द ही जारी की जाएगी। Jharkhand में कोरोना के तीन नए केस मिले हैं, जबकि चार मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस है। भारत में एक हज़ार एक सौ पचास नए केस मिले हैं, जबकि एक हज़ार एक सौ चौरानवे मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हज़ार दो सौ उनतीस है। सीबीएसई टर्म वन अंक से संतुष्ट नहीं होने वाले छात्र 20 तक दर्ज करा सकते हैं आपत्ति। सीबीएसई के टर्म वन परीक्षा के अंक से संतुष्ट नहीं होने वाले विद्यार्थी अब 20 अप्रैल तक बोर्ड को अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। विद्यार्थी बोर्ड की वेबसाइट पर अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। इसके लिए पहले स्कूल को भी जानकारी देनी होगी। इससे पहले दसवीं के लिए 26 मार्च और बारहवीं के छात्रों को आपत्ति दर्ज कराने के लिए 31 मार्च की तिथि निर्धारित की गई थी। बोर्ड ने कहा है कि अब जो विद्यार्थी टर्म वन परीक्षा के प्रदर्शन के संबंध में कोई आपत्ति जताना चाहता है, उन्हें पहले अपने स्कूल को सूचित करना होगा। इसके बाद स्कूल छात्र के अनुरोध पर कार्रवाई करेगा। Ranchi में बनेगा ईवीएम का वेयर हाउस। Ranchi में अब जिला निर्वाचन का अपना ईवीएम वेयर हाउस होगा। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके निर्माण को लेकर भवन निर्माण विभाग ने टेंडर जारी कर दिया है। ईवीएम वेयर हाउस की लागत करीब सात पॉइंट छः पाँच करोड़ रुपए होगी। इसके निर्माण कार्य की अवधि ग्यारह माह निर्धारित की गई है। बता दें 20 अप्रैल तक टेंडर भरने की अंतिम तिथि तय है। जिला निर्वाचन के पास अपना कोई वेयर हाउस नहीं था, जिस वजह से ईवीएम को मोराबादी स्थित बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम के गोदाम में रखा जाता था। जेल वार्डन का वेतनमान नहीं बढ़ाने पर वित्त सचिव से जवाब तलब। Jharkhand हाईकोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में जेल वार्डन का पे स्केल और भत्ता में बढ़ोतरी की मांग को लेकर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने वित्त विभाग से जवाब मांगा है। इस मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। इस संबंध में प्रदीप तिर्की ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है। सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता अमृतांश वत्सल ने अदालत को बताया कि राज्य बनने के बाद से जेल वार्डन का पे स्केल और भत्ता में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। पहले के दर पर ही उन्हें भुगतान किया जाता है। विशेष सत्र बुलाकर स्थानीयता करे लागू लोबिन हेम्ब्रम। स्थानीयता के मुद्दे पर पार्टी के अंदर मोर्चा खोलने वाले झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि उनका आंदोलन रुकने वाला नहीं है, वह पूरे राज्य में घूमेंगे। विधायकों से स्थानीयता के मुद्दे पर साथ आने का आग्रह करेंगे। उन्होंने कहा, मैं एक इंच पीछे हटने वाला नहीं हूँ। सरकार लिखित दे कि वह विधानसभा का विशेष सत्र बुलाएगी स्थानीयता के मुद्दे पर बहस कराए और उसे लागू कराए तो आंदोलन खत्म कर देंगे। वह पार्टी व सरकार के खिलाफ नहीं है, मुद्दे की बात कर रहे हैं। सीएनटी एसपीटी एक्ट लागू कराना, पेशा कानून, स्थानीयता और स्थानीयता के आधार पर नियोजन नीति मुद्दा है। उन्होंने कहा कि शिबू सोरेन हमारे नेता हैं। देवघर में 143 स्थानों पर तैनात रहेंगे जवान अधिकारी। रामनवमी को लेकर देवघर जिले के प्रशासनिक व पुलिस पदाधिकारी अलर्ट मोड पर है। शनिवार को सर्किट हाउस में प्रशासनिक व पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक के बाद संथाल परगना के आयुक्त चंद्रमोहन प्रसाद कच्छप ने ऐसा कहा। उन्होंने कहा कि रामनवमी के दौरान किसी तरह की अप्रिय घटना न हो, शांतिपूर्वक व सुचारू तरीके से पर्व संपन्न कराने को लेकर तमाम तरह की व्यवस्था की गई है। बैठक में dumka रेंज डीआईजी सुदर्शन मंडल भी थे। रामनवमी को लेकर देवघर में प्रतिनियुक्त डीआईजी विजया लक्ष्मी ने भी एसपी सुभाष चंद्र जाट व पुलिस पदाधिकारियों से तैयारी की जानकारी ली। मेयर ने नगर आयुक्त के खिलाफ दर्ज कराई शिकायत। मेयर आशा लाकड़ा ने नगर आयुक्त मुकेश कुमार के खिलाफ शनिवार को राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग नई दिल्ली में शिकायत दर्ज कराई है। मेयर ने आयोग के चेयरमैन हर्ष चौहान से मुलाकात कर कहा कि वे 2014 से अब तक Ranchi के मेयर हैं। Ranchi नगर निगम के नगर आयुक्त मुकेश कुमार प्रत्येक विषय पर गुमराह करने की कोशिश करते रहे हैं। वे मुझे कम पढ़ी लिखी, नासमझ व असहाय समझते हैं। नगर निगम परिषद व अस्थायी समिति की बैठक में पिछले एक वर्ष 2021-22 से नगर आयुक्त मुकेश कुमार Jharkhand नगर पालिका अधिनियम 2011 में निहित प्राविधानों का उल्लंघन कर मनमानी कर रहे हैं। धन्यवाद।